दोस्तों, आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि जब हमें अमेज़न पे ऑर्डर रिसीव होता है तो उसे हमें कैसे प्रोसेस करना होता है। step by step process में हम जो वो इसको समझेंगे। तो इसके लिए हम सीधा चलते हैं अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पे। तो देखिए, ये हमारे अमेज़न के सेलर सेंट्रल का डैशबोर्ड है। यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो हमें सेल्स दिखा रहा है टोटल। यहाँ पे देखिए ओपन ऑर्डर्स में एक ऑर्डर बता रहा है सेलर फुलफिल्ड अनशिप्ड में। एक ऑर्डर जो है वो हमें यहाँ पे दिखा रहा है, मतलब एक ऑर्डर जो है वो हमारा यहाँ पे पेंडिंग है। ऑर्डर चेक करने के लिए हम जो है वो मेन्यू में जाएंगे। मेन्यू पे जाने के बाद में हमें यहाँ पे देखिए ऑर्डर का ऑप्शन मिलता है। ऑर्डर्स में हम मैनेज ऑर्डर में जो है वो जाएंगे। मैनेज ऑर्डर में यहाँ पे देखिए दो चीज़ें हमें दिखा रहा है, एक ईजी शिप है और एक शेल्फ शिप है। तो ईजी शिप में ईजी शिप के ऑर्डर और सेल्फ शिप पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सेल्फ शिप के ऑर्डर जो वो दिखा रहा है। तो यहाँ पे ऊपर नोटिफिकेशन आ रहा है कि you have one unshipped order from easy ship, click on easy ship tab to process the order. कि ईजी शिप में जो है वो आपका एक ऑर्डर आया है, आप ईजी शिप पे क्लिक करके जो उस ऑर्डर को प्रोसेस कर दीजिए। वापस ईजी शिप पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमें हमारा जो ऑर्डर है, जैसे यहाँ पे एक ऑर्डर है तो एक शो कर रहा है, अगर जितने भी ऑर्डर होते हैं तो वो यहाँ पे जो हमें शो कर देता। तो एक ऑर्डर है लास्ट थर्टी डेज़ के अंदर। अब यहाँ से जो है वो हम इसको शॉर्ट कर सकते हैं डेट के हिसाब से और उसके बाद में स्टेटस के हिसाब से असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर में जो है वो हम इसको शॉर्ट कर सकते हैं। उसके बाद में पर रिजल्ट्स पे हमें कितने ऑर्डर्स दिखने चाहिए वो हम यहाँ से चेक कर सकते हैं और डेट रेंज जो है वो हम यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं कि कितनी डेट के बीच में जो है वो हमें ऑर्डर्स यहाँ पे दिखने चाहिए। ठीक है, यहाँ पे डेट जो है वो हम डाल सकते हैं। तो हम यहाँ पे लास्ट सेवन डेज सेलेक्ट करके रखते हैं। सेवन डेज सेलेक्ट करने के बाद में यहाँ पे देखिए एक ऑर्डर हमें दिखा रहे हैं, चार घंटे पहले आया, ऑर्डर डेट आ गई। उसके बाद में ऑर्डर डिटेल में यहाँ पे ऑर्डर आईडी हमें बताता है, यहाँ पे कस्टमर का नेम जो है वो लिखा आता है। उसके बाद में फुलफिलमेंट मेथड लिखा आता है, सेलर फुलफिल्ड है, ठीक है, सेल्स चैनल अमेज़न है। यहाँ पे प्रोडक्ट का नेम और प्रोडक्ट की डिटेल आ जाएगी, जैसे कि यहाँ पे ए एस I हो गया, उसके बाद में यहाँ पे एस के यू जो है वो लिखा गया, उसके बाद में यहाँ पे क्वांटिटी और आइटम का सब टोटल प्राइस का, ठीक है। उसके बाद में स्टैंडर्ड ऑर्डर है, उसके बाद में शिप बाय डेट यहाँ पे लिखी आती है। तो शिप बाय डेट का मतलब बेसिकली ये होता है कि इस डेट तक हमें जो ये ऑर्डर प्रोसेस कर देना है। उसके बाद में डिलीवर बाय डेट भी यहाँ पे एक्सपेक्टेड बताता है। ऑर्डर स्टेटस जो है वो अनशिप्ड बता रहा है। उसके बाद में एक्शंस के नीचे हम देखेंगे तो schedule pickup, print packaging slip, print tax invoice और कैंसिल ऑर्डर का हमें जो वो ऑप्शन यहाँ पे मिल रहा है। तो हम सिंपली क्या करेंगे, हम शेड्यूल पिकअप पे जो है वो क्लिक करेंगे। ये ईजी शिप का ऑर्डर है तो हम इसको बेसिकली शेड्यूल करने वाले हैं कि ईजी शिप की टीम जो उसे कब पिक करने वाली है। अब उसके बाद में यहाँ पे देखेंगे ना तो यहाँ पे हमें जो है वो एक वार्निंग दिखा रही है। तो यहाँ पे बेसिकली क्या होता है कि हम जो भी प्रोडक्ट शिप करने जा रहे हैं अमेज़न वहाँ पे जो है वो रिकमेंडेड डायमेंशंस देता है प्रोडक्ट की, क्योंकि जब हम प्रोडक्ट की लिस्टिंग करते हैं तो वहाँ पे प्रोडक्ट का साइज डालते हैं। तो प्रोडक्ट के साइज के अकॉर्डिंग यहाँ पे ना कुछ रिकमेंडेड डायमेंशंस जो है वो लिखी आती है कि इतनी डायमेंशन तो एटलीस्ट आपके प्रोडक्ट की होगी। ये सिस्टम जनरेटेड है, ऑटोमेटेड है, तो हो सकता है इसमें कुछ ऊपर नीचे हो। अमेज़न ये रिकमेंड कर रहा है और अमेज़न बोल रहा है कि आपको इस लिमिट में ही रह के जो है वो डायमेंशंस डालनी है। हम अगर कम डायमेंशंस डालेंगे तो हम जो वो शेड्यूल नहीं कर पाएंगे। अगर हमें लगता है कि ये डायमेंशन जो यहाँ पे दिखा रही है वो गलत है तो हम फॉर्म के थ्रू हमारे प्रोडक्ट की जो एक्चुअल इमेजेस है पैकेज की वो वहाँ पे सबमिट कर सकते हैं। उसके बाद में अमेज़न की टीम वहाँ से रिव्यू करेगी और उनको लगता है कि सिस्टम में जो है वो गलत डायमेंशंस दिखा रहे थे, आपने जो है वो करेक्ट इमेज जो है वो प्रोवाइड करवाई है, तो वो इसको जो है वो अपडेट कर देंगे। और मीन वाइल अगर हमने कोई भी ऑर्डर्स बुक किए हैं उन पर हमें जो ज़्यादा ईजी शिप की फ़ीस लगी है तो वो जो है वो हमें रिफंड कर दी जाएगी, ठीक है। क्योंकि शिपिंग फ़ीस जो है वो कैलकुलेट होती है शिपमेंट के वेट के हिसाब से और डायमेंशंस के हिसाब से जो उसका वॉल्यूमेट्रिक वेट निकलता है, उसको वेट मशीन पे वेट करने पे जो भी वेट आता है वो डेड वेट होता है। तो दोनों में से जो भी ज़्यादा होता है, डेड वेट और वॉल्यूमेट्रिक वेट दोनों में से जो भी ज़्यादा होता है उसके हिसाब से बेसिकली शिपिंग चार्जेस जो है वो कैलकुलेट होते हैं, ठीक है। तो उसके बाद में यहाँ पे अगर हम देखेंगे ना तो हमें देखिए ऑप्शन मिल रहा है पैकेज वेट डालने का। तो यहाँ पे बेसिकली हमें हमारे पैकेज का जो भी डेड वेट है वो डालना होता है कि भाई कितने ग्राम का जो है वो पैकेज है। तो यहाँ पे जैसे कि मान लीजिए हमने डाल दिया फोर हंड्रेड ग्राम्स। उसके बाद में यहाँ पे अगर हम नीचे देखेंगे ना तो यहाँ पे देखिए हमें ऑप्शन मिल रहा है पैकेज डायमेंशंस डालने का। तो यहाँ पे कुछ डायमेंशंस जो है वो हमने पहले से सेव करके रखी हुई है। हम डायमेंशन जो हमारी रेगुलर यूजेस में आती है, जैसे कि मान लीजिए एक हमारा बॉक्स का साइज़ है या जो भी हम प्लास्टिक जो पॉलीबैग आते हैं उसमें हम अगर प्रोडक्ट भेज रहे हैं तो हम जो है वो डायमेंशन सेव करके यहाँ पे रख सकते हैं कि भाई ये हमारी डायमेंशन रेगुलर यूजेस में आती है, तो हमको बार बार मैनुअली टाइप नहीं करना पड़ेगा। जो भी बॉक्स होगा उसके हिसाब से हम जो उसको सिलेक्ट कर सकते हैं कि बॉक्स है या फिर टेम्पर प्रूफ बैग है या जो भी हम यहाँ से डायमेंशन जो है वो सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए जो हमने सेव करके रखी हुई है वो यहाँ पे दिखा रहा है, और अगर हम मैनुअली यहाँ पे डालना चाहें तो लेंथ, विड्थ और हाइट जो है वो हम यहाँ पे डाल सकते हैं। पैकेज आइडेंटिफायर में जो है वो यहाँ पे ऑर्डर आईडी इसकी शो कर रहा है। गेट पिकअप स्लॉट पर क्लिक करेंगे। गेट पिकअप स्लॉट पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पे देखिए पिकअप स्लॉट जो है वो हमें दिखा देता है। उसके बाद में यहाँ पे देखिए टोटल ईजी शिप फीस में है ना sixty two point fifty four rupees, मतलब कि बासठ पॉइंट चौपन रुपये जो है वो यहाँ पे दिखा रहा है। जो भी हमने डायमेंशंस डाली है, जो भी हमने वेट डाला है उसके अकॉर्डिंग कि भाई आपने जो भी डायमेंशन और वेट डाला है उसके अकॉर्डिंग जो है वो आपसे ईजी शिप फीस जो है वो इतनी चार्ज की जाएगी। उसके बाद में यहाँ पे देखिए पिकअप डे दिखा रहा है, डेट आ गई और उसके बाद में पिकअप टाइम आ गया कि भाई ये टाइम का है। अगर हम यहाँ से स्लॉट चेंज करना चाहें तो हम जो वो स्लॉट चेंज भी कर सकते हैं, ठीक है। अगर हमें पिकअप टाइम और स्लॉट सही लगता है तो हम इसको जो है वैसा ही रख देंगे। उसके बाद में हम सिंपली जो शेड्यूल पिकअप पे क्लिक करते हैं। शेड्यूल पिकअप पे क्लिक करने के बाद में देखिए यहाँ पे सीधा हमें ऑप्शन मिल रहा है your pickup is scheduled, order ID दिखा दिया और उसके बाद में शिपिंग लेबल और इनवॉइस प्रिंट करने का ऑप्शन जो है वो हमें यहाँ पे दिखा दिया। Print shipping label and paste it on the package, print invoice and attach it to the package, ठीक है। इनवॉइस और शिपिंग लेबल प्रिंट करने के लिए हमें यहाँ पे ऑप्शन मिल गया। यहाँ से हम जो इनवॉइस और शिपिंग लेबल प्रिंट कर सकते हैं। तो बेसिकली एक पीडीएफ डाउनलोड होती है जिसमें एक इनवॉइस है और एक जो है वो शिपिंग लेबल हमें मिला है। तो हम सिंपली क्या कर सकते हैं, शिपिंग लेबल हमें जो है वो प्रिंट करना होता है। हम सेल्फ एडेसिव जो पेपर्स आते हैं उनके ऊपर प्रिंट कर सकते हैं लेज़र जेट प्रिंटर से, ठीक है। या फिर अपने पास में थर्मल प्रिंटर है तो हम थर्मल प्रिंटर से जो शिपिंग लेबल होते हैं उसके ऊपर भी प्रिंट कर सकते हैं। थर्मल पेपर के शिपिंग लेबल्स अलग होते हैं और अगर हम चाहें कि भी हम सेल्फ एडेसिव पेपर के ऊपर जो है वो इसको प्रिंट करके लगाएं तो वो भी हम जो है वो इसमें कर सकते हैं। उसके बाद में हमें सिंपली जो है वो प्रोडक्ट पैक करके उसके ऊपर शिपिंग लेबल लगाना होता है।
शिपिंग लेबर और इनवॉइस जो है वो लगाने के बाद में हम इसको जो है वो शिप कर सकते हैं। उसके बाद में अगर हम वापस जाएंगे अपने सेलर पैनल में तो यहाँ पे देखिए अनशिप्ड में जो है वो अभी हमें जीरो ऑर्डर्स यहाँ पे शो कर रहा है। अगर हम क्लिक करेंगे सेंड वाले ऑप्शन पे तो यहाँ पे जो है वो हमारा ऑर्डर अभी शो हो गया, क्योंकि पहले जो वो अनशिप्ड वाले स्टेटस में था, अनशिप्ड से हमने जो उसका पिकअप शेड्यूल कर दिया। पिकअप शेड्यूल करने के बाद में वो जो है वो सेंड वाले ऑप्शन में चला गया ऑर्डर। यहाँ पे अगर हम अपना ऑर्डर देखेंगे ना तो हमें ऑर्डर आईडी वगैरह सारी यहाँ पे शो कर देगा, सारी डिटेल आ जाएगा। यहाँ पे ऑर्डर स्टेटस में वेटिंग फॉर पिकअप जो है वो लिखा आ रहा है। वेटिंग फॉर पिकअप का मतलब ये है कि हमने जो है वो पिकअप शेड्यूल कर दिया है, प्रोडक्ट जो है वो पैक कर दिया है। अब अमेज़न की जो एटीएस टीम है या ईजी शिप की जो टीम है उनके यहाँ से जो भी पसंद है वो आएंगे और हमारा शिपमेंट जो है वो पिकअप करेंगे। तो जैसे ये पिकअप हो जाएगा उसके बाद में इसका ऑर्डर स्टेटस जो है वो यहाँ से चेंज हो जाएगा, वेटिंग फॉर पिकअप की जगह पे पिकड अप या फिर इन ट्रांजिट जो है वो यहाँ पे शो कर देगा। ठीक है, उसके बाद में कुछ और ऑप्शन भी जो है वो हमें यहाँ पे देखने को मिलते हैं, जैसे कि reschedule pickup, print packaging slip, print tax invoice, refund order या फिर कैंसिल ऑर्डर के ऑप्शन जो है वो हमें यहाँ पे मिल जाते हैं। तो ये जो है वो प्रोसेस रहती है ईजी शिप का। हमें जब भी कोई ऑर्डर रिसीव होता है तो उसे जो शिप करने की। अगर हमें सेल्फ शिप में ऑर्डर रिसीव होता है तो जैसे कि यहाँ पे शेड्यूल पिकअप का ऑप्शन मिला था, वैसे सेल्फ शिप में जो है वो हमें कंफर्म शिपमेंट का ऑप्शन मिलता है। हम सिंपली कंफर्म शिपमेंट पर क्लिक करेंगे और वहाँ पे हम जिस भी कोरियर से प्रोडक्ट भेज रहे हैं उस कोरियर से जो भी हमें ट्रैकिंग आईडी मिलता है वो ट्रैकिंग आईडी वहाँ पे डालना है, कोरियर का नेम डालना है और उसको कंफर्म जो है वो कर देना है। सेल्फ शिप में सिंपली ऐसा ही होता है, क्योंकि कोरियर जो है वो हम करवाते हैं कोई भी थर्ड पार्टी कोरियर कंपनी से। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ऑर्डर शिपिंग से रिलेटेड या फिर ऑर्डर प्रोसेसिंग से रिलेटेड ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। बाकी ecommerce से रिलेटेड वीडियोज़ के लिए आप जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ में। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।